तलोजा के पास कोयमबटूर हिसार एक्सप्रेस में लगी भीशन आग नवी मुंबई के तलोजा के पास अचानक कोयमबटूर हिसार एक्सप्रेस ट्रेन के पिछले डब्बे में आग लगने की खबर सामने आई है आग के कारण पिछले डब्बे में रखा हुआ सामान जलकर खाक हो गया लेकिन उसमें यातरी ना होने के कारण कोई जीवित तहानी नहीं हुई है सिटको की दमकल टीम ने मौके पर पहुँचकर आग पर काबू पा लिया ट्रेन के उससे डिब्बे को अलग कर आगे के लिए रवाना कर दिया गया है फिलाल उस लाइन पर ट्रीन सेवा बाधित हो गई है जुसे रेलवे के करमचारी बहाल करने की कोशिश में जुटे हुए हैं आग लगने का कारण फिलाल अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है लेकिन तलोजा के पास कोईंबर टूर हिसार एक्सप्रेस में भीशन आग लगने की खबर सामने आई है जुसके कारण डिबे में रखा हुआ सभी सामान चलकर खाक हो गया है